नमस्कार फ्रेंट्स आज आपका एक बार फिर से स्वागत आज है वगवान दिवे टिप्स में और दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं इलाइची इलाइची को आप कैसे, कहां का और कब इस्तेमाल कर सकते हैं और कब आपको इलाइची खानी चाहिए क्या क्या इसके फाइदे हैं, क्या क्या नुक्षान है कब इलाइची को नहीं खाना चाहिए उसके बारे में हम आपको पूरा बताएंगे इसके लिए आप वीडियो को देखते रहें और अब हम आपको बताने जा रहें इलाइची के फाइदे और निक्षान और इसे कब और कैसे खाना चाहिए तो देखते रहें दोस्तो इलाइची का पहला फाइदा 2-3 ग्राम इलाइची के छिलकों को खाने से मुकी सुजन, शिरदर और नातों के रोब में काफी लाब मिलता है दोस्तो इलाइची का दूसरा लाब इलाइची के छिलकों को जलाकर उसकी राख को सैद में मिलाकर चाटने से वो मिटिंग में काफी आराम मिलता है दोस्तो इलाइची और सुपारी को खतम करती है प्याज लसून ऐसी चीज खाने के बाद में आम एक दो इलाइची खा सकते हैं जिसे मुखे बदबु खतम हो जाती है दो इलाइची गरम तासिर की होती है इसलिए इलाइची का तेल मिश्री के साथ खाने से थोड़ी सी सांस में राद मिलती है और ये बिमारी मे जिन पैदा हो जाए तो आप उसके उपर इलाइची खा सकते हैं ये इलाइची क्या करती है केले को हज़म कर देते हैं दोस्तो ये तो थे इलाइची के फाइदे आईए अब जानते इलाइची के नुक्षान अलरजी ज्यादा तर लगातार ज्यादा मात्रा में इलाइची बन जाता है एक सोध के नुसार पता चला है कि शरील लाईची की पूरी तरह से पचा नहीं पाता है फिर अत्यदीक मात्रा में दीरे दीरे अगर हम जादा लाईची खाते हैं तो वाल लेडर का श्टोन का काण बन जाता है इसरा है रियक्शन अगर आप किसी तरह की दवाई ले रहे तो इलाईची उनके साथ रियक्शन करके कोई प्रेशा नियुत्पन कर सकती है दोस्तों इलाईची के नुक्षान पढ़कर आप घबराईए नहीं क्योंकि इसे बहुत कम चांस होते हैं बस इसकी आदत बनाए रखें कि आप स्मित मात्रा में ग्रहन करें आपको इलाईची के फायते नुक्षान कैसे लेगे हमें कमेंट में जरूर पताएं हम आपके लिए ऐसी वीडियो और लेखे आएंगे थैंक्यू अमारे वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहे उसके लिए दोस्तों आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को प्रेस करिए तो हमारे आने वाले सभी वीडियो आपको मिलते रहेंगे और आपके लिए इसी तरह से नहीं नहीं वीडियो लाते रहेंग झाल झाल